Hi everyone, this is Shama. हमारा जो टॉपिक है वो है loan syndication. International finance का सबसे ईजीएस्ट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। स्टार्ट करते हैं मीनिंग के साथ। जो loan syndication है वो प्रोसेस कब अडॉप्ट किया जाता है, किस कंडीशन में हम loan syndication प्रोसेस के थ्रू लोन लेते हैं, loan syndication होता क्या है पहले वो समझते हैं। देखो, जब कोई भी या तो इंडिविजुअल होता है या कंपनी होती है, उसको किसी भी प्रोजेक्ट को बनाने के लिए या फिर कोई एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च करने के लिए पैसे की रिक्वायरमेंट है और वो पैसा उसको बहुत ज़्यादा अमाउंट में चाहिए। फॉर एग्जांपल, उसको थाउजेंड करोड़ रुपीज़ के लोन की रिक्वायरमेंट है और वो जो पैसा है वो उसके खुद के पास नहीं है। इसके लिए वो क्या करता है, एक बैंक के पास जाता है, एसबीआई बैंक के पास जाता है हेल्प लेने के लिए कि मुझे इतने पैसे की लोन चाहिए। तो जो एसबीआई है वो क्या करता है, वो ये देखता है कि जो इंडिविजुअल है या जो कंपनी है उसके मार्केट में बहुत अच्छी रेपुटेशन है, साथ में गुडविल भी बहुत अच्छी है और वो उनका पुराना कस्टमर भी हो सकता है। तो इसके लिए बैंक जो सोचता है कि मैं इसको लोन दूंगा तो ये मेरा लोन तो इजीली रिपे कर देगा, साथ में मुझे अच्छा इंटरेस्ट भी मिल सकता है। तो उसके लिए एसबीआई कहता है ठीक है, मैं आपको कमिटमेंट देता हूँ, मैं आपको जो लोन है वो प्रोवाइड करा दूंगा। बट क्या होता है, एसबीआई के पास भी थाउजेंड करोड़ रुपीस नहीं होते हैं। तो एसबीआई क्या करता है, वो डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स के पास जाता है और उनसे फर्दर हेल्प मांगता है और ये साथ में बताता है कि एक borrower है, जो भी क्लाइंट का नाम है, साथ में उनको सारी इन्फॉर्मेशन देता है, प्रपोजल रखता है और उनसे बोलता है कि क्या आप इनके लिए कंट्रीब्यूशन करोगे इस लोन अमाउंट में। तो अगर ये जो, जो सारे बैंक्स हैं वो रेडी हो जाते हैं और ये सारे बैंक्स मिलकर इस borrower को लोन देने के लिए रेडी हो जाते हैं। इस सिंपल से प्रोसेस को हम loan syndication बोलते हैं। syndicate का मतलब क्या होता है, ग्रुप। और जब आपके बहुत सारे बैंक्स ग्रुप बनाकर किसी एक borrower को पैसा उधार पे देते हैं तो उसको हम बोलते हैं loan syndication. जो आपका borrower है जिसको पैसे की रिक्वायरमेंट है वो कोई इंडिविजुअल भी हो सकता है जिसकी नेटवर्थ बहुत अच्छी है, या फिर मोस्टली केस में कंपनीज ही हैं जो कि इतने लार्ज अमाउंट के लिए पैसा लेती हैं। अब इसका मीनिंग पढ़ते हैं। Loan syndication is the process of involving group of lenders in funding various portion of a loan for a single borrower. इस प्रोसेस के अंदर ग्रुप ऑफ lenders हैं जो कि एक साथ मिलकर आते हैं और उस लोन के लिए कंट्रीब्यूशन करते हैं और जो ये लोन है वो एक सिंगल borrower को दिया जाता है। Loan syndication often use in corporate finance, mostly companies के लिए ही ये loan syndication प्रोसेस जो है अडॉप्ट किया जाता है। Corporate seeks loan for many reasons that include funding for merger, acquisition, buyouts and other capital nature expenditure projects. जो कॉर्पोरेट होते हैं, कंपनीज होती हैं, उनके बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं और उसके लिए उनको बहुत ज़्यादा अमाउंट में पैसे की रिक्वायरमेंट होती है।
जो कि उनके पास खुद के पास नहीं होता है, इसलिए वो बैंक्स के पास जाते हैं और एक बैंक भी उनके, उनको इतने अमाउंट में जो लोन प्रोवाइड नहीं करा सकता है, इसलिए जो बहुत सारे बैंक्स हैं वो साथ में मिलकर आते हैं और सिंगल बोरोवर्स को पैसा प्रोवाइड कराते हैं। Loan syndication mostly needed in case when the loan amount is too high. जब आपका लोन का अमाउंट इतना ज़्यादा है कि कोई एक सिंगल बैंक आपको प्रोवाइड नहीं करा सकता है, उसी केस में हम जो है loan syndication प्रोसेस के थ्रू पैसा रेज करते हैं, ठीक है। और इसमें जो है रिस्क, आपका जो रिस्क होता है वो डाइवर्सिफाई जाता है बिटवीन द अदर lenders, क्योंकि यहाँ पे एक बैंक तो आपको लोन दे नहीं रहा है, डिफरेंट डिफरेंट बैंक आपको लोन दे रहे हैं, तो इसलिए जो आपका रिस्क है वो भी डिफरेंट डिफरेंट बैंक में डाइवर्सिफाई हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है feature of loan syndication. Loan syndication process not only provide assurance about the amount and the price of the fund to the borrower but also allows wide distribution of fund to the banks. जो loan syndication प्रोसेस में क्या होता है, जो Lead bank होता है वो ये कमिटमेंट तो देता ही है borrower को कि मैं आपको लोन का पूरा अमाउंट प्रोवाइड करवाऊंगा, चाहे मार्केट की कैसी भी कंडीशन हो। साथ में ये lenders को भी अपॉर्चुनिटी देता है कि वो अपने फंड को वेरियस मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट कर सके, अपने मार्केट को एक्सप्लोर कर सके और न्यू क्लाइंट बना सके। The Euro market is considered to be the biggest source of loan syndication and the borrower can get amount in any currency. Euro market को biggest source of loan syndication इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको कितने भी अमाउंट का जो है लोन वो मिल जाएगा और साथ में borrower को किसी भी करेंसी के अंदर लोन चाहिए वो भी यूरो मार्केट में उसको मिल जाएगा। तीसरा फीचर है a loan syndication always has a syndicate agent which is lead bank that organize a loan, its term and condition and other relevant information. जब भी loan syndication प्रोसेस स्टार्ट होता है तो उसके अंदर एक syndicate एजेंट होता है जो कि Lead bank ही होता है। जिस बैंक के पास borrower फर्स्ट टाइम जाता है हेल्प लेने के लिए, उस बैंक को हम Lead bank या फिर syndicate एजेंट बोलते हैं। वो लोन को ऑर्गेनाइज करता है, सारे टर्म एंड कंडीशन को भी देखता है और जितने भी अदर डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको प्रिपेयर करता है। नेक्स्ट फीचर है syndicate loan provides funding for too large scale and capital intensive project. जब भी आपका जो कोई बड़े स्केल पर प्रोजेक्ट है जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पैसे की रिक्वायरमेंट है, तभी हम loan syndication प्रोसेस अडॉप्ट करते हैं। और कोई भी आपका जो कैपिटल इंटेंसिव प्रोजेक्ट है ना, उसी के लिए हम loan syndication लेते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे कंपनी के दो टाइप के जो है एक्सपेंडिचर होते हैं, एक होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए हम कभी भी loan syndication प्रोसेस के थ्रू लोन नहीं लेते हैं। हमेशा हमें ये बात माइंड में रखनी है कि जो आपका एक्सपेंडिचर है ना वो कैपिटल नेचर का होना चाहिए।
No separate agreement between an individual bank and the borrower. यहाँ पर जितने भी ग्रुप ऑफ lenders हैं उनका कोई भी सेपरेट एग्रीमेंट नहीं होता है borrower के साथ। यहाँ पर एक ही एग्रीमेंट बनाया जाता है और सारे बैंक्स उसी एक सिंगल एग्रीमेंट के साथ डील करते हैं। नेक्स्ट फीचर है low risk in loan syndication because of small portion. यहाँ पर जो बैंक्स हैं वो अपने अपने रिस्क बेयरिंग कैपेसिटी के हिसाब से कंट्रीब्यूशन करते हैं, जिसकी वजह से उनका जो रिस्क है वो भी लो होता है। Each bank is not necessarily to contribute an equal amount. यहाँ पर ऐसी कोई भी बंदिश नहीं होती है किसी भी बैंक के ऊपर कि आपको इक्वल अमाउंट ही कंट्रीब्यूट करना है। जितनी उनकी कैपेसिटी है, जितना उनके पास पैसा है, वो उतना ही अमाउंट कंट्रीब्यूशन करते हैं। The length और the period for the agreement generally use to between 3 to 15 years. जो ये लोन पीरियड होता है वो यूजुअली 3 टू 15 ईयर्स के बीच में होता है। Syndicated loan may be given in various forms such as fixed term, revolving term, standby line on the requirement of borrower. Borrower के रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको लोन दिया जाता है कि उसको फिक्स टर्म के लिए चाहिए या फिर रिवॉल्विंग टर्म के लिए चाहिए। नेक्स्ट आता है पार्टिसिपेट या players in the syndicated loan. जब भी लोन का प्रोसेस स्टार्ट होता है तो उसके अंदर कौन-कौन से पर्सन्स होते हैं जो कि डील करते हैं। देखो मैंने जो ये चार्ट बनाया था ना, इसे समझा देती हूँ आपको। जिस पर्सन को लोन चाहिए होता है, चाहे वो कंपनी है या इंडिविजुअल है, उसको हम borrower बोलते हैं, ठीक है। और जो ये borrower है फर्स्ट टाइम जिस बैंक के पास जाता है हेल्प लेने के लिए, उसको हम Lead bank बोलते हैं। इसको हम Lead bank या लीड अरेंजर या फिर लीड मैनेजर कुछ भी बोल सकते हैं। और जो Lead bank है फर्दर जिन बैंक्स के पास जाता है हेल्प लेने के लिए, इन सारे बैंक्स को हम बोलते हैं को अरेंजर, क्योंकि ये फर्दर हेल्प करते हैं और पैसा इकट्ठा करने के लिए, तो इसलिए हम इनको बोलते हैं को अरेंजर, इसको हम बोलते हैं लीड अरेंजर, ठीक है। अब वन बाय वन जो है करते हैं। पहला आता है borrower, the person और a company which is in need of loan and initiate the process of lending. जो borrower है वो ही लेंडिंग के प्रोसेस को स्टार्ट करता है, क्योंकि अगर borrower ही नहीं होगा तो बैंक किसको पैसा देंगे। दूसरा आता है Lead bank, जिसको हम लीड अरेंजर या लीड मैनेजर भी बोलते हैं। Lead arranger is the bank who responsible for arranging the loan. The lead arranger is responsible for the total negotiation like structure, interest rate and other term of facility with the borrower. जो Lead bank होता है वो borrower को कमिटमेंट देता है, गारंटी देता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेता है कि जितने भी लोन के आपको रिक्वायरमेंट है ना, मैं आपको वो पूरा पैसा प्रोवाइड कराऊंगा। और जो Lead bank है वही लोन का स्ट्रक्चर डिसाइड करता है, इंटरेस्ट रेट डिसाइड करता है और अदर टर्म एंड कंडीशन भी डिसाइड करता है। उसके बाद आपका आता है को मैनेजर या फिर को अरेंजर, जो फर्दर Lead bank की हेल्प करते हैं पैसे को अरेंज करने के लिए, उनको हम बोलते हैं को मैनेजर या फिर को arranger. Lead arranger handle most of aspects of the loan And co-arranger will decide who should participate in syndication process. They will find more institution to join syndicate loan. उसके बाद नेक्स्ट आते हैं पार्टिसिपेटिंग बैंक्स या फिर को lenders. जितने भी बैंक्स उस लोन के लिए कंट्रीब्यूशन करते हैं किसी भी परसेंटेज के अंदर, मतलब किसी प्रपोर्शन के अंदर, उन सभी को हम पार्टिसिपेटिंग बैंक्स बोलते हैं। और जो इनका इंटरेस्ट रेट होता है कि ये किस इंटरेस्ट रेट पे लोन दे रहे हैं, ये डिसाइड करता है Lead bank, मतलब Lead bank के साथ इनका नेगोशिएशन होता है। Participating banks are those who have contributed a percentage share towards the syndicated loan. The rate of the interest usually set with the negotiation of lead bank. उसके बाद नेक्स्ट आता है एजेंट बैंक। देखो जो Lead bank होता है ना आपका, जिसके पास borrower फर्स्ट टाइम जाता है, वो Lead bank और जो borrower है वो दोनों मिलकर एक एजेंट को हायर करते हैं। और जो ये एजेंट होता है वो उस लोन की सारी जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं उनको देखता है और एज ए मीडिएटर काम करता है। Agent is a one who looks after day to day working and administration of loan facility. Day to day activities को देखता है कि किस तरीके से जो है borrower है वो काम कर रहा है, उसका कितना पैसा आ रहा है, वो कितना पैसा लगा रहा है। The agent bank act as agent of lenders, not for the borrowers. जो एजेंट है वो lenders के एजेंट की तरह काम करता है, नॉट फॉर द borrowers. कहने का मतलब ये है कि जो lenders के लिए वो ज़्यादा देख रेख करता है कि उनका पैसा डूब ना जाए, उनको टाइम पर रीपेमेंट हो जाए, उनको टाइम पर इंटरेस्ट मिल जाए। इस तरीके से agent act as a mediator between syndicated banks and borrowers. When the borrower repay the capital, it only pay one sum to the agent bank and the agent bank distribute it to the lenders according to their participation. जब भी borrower को पैसा रिटर्न करना होता है lenders को, तो borrower सबसे पहले एजेंट बैंक को पैसा देता है और फिर बाद में एजेंट है वो डिफरेंट डिफरेंट lenders को उनके पार्टिसिपेशन के हिसाब से पैसा देता है। Borrower डायरेक्टली lenders को रीपे नहीं करता है, borrowers पहले एजेंट बैंक को देता है और फिर देन एजेंट बैंक lenders को पैसा रीपे करता है। But sometimes the agent bank and the lead bank would be the same person. और किसी किसी कंडीशन में क्या होता है कि वो ना चाहे एजेंट बैंक को हायर नहीं करते हैं, जो Lead bank होता है वही एजेंट बैंक का काम परफॉर्म करता है। उसके बाद लास्ट आता है डिसीजन मेकिंग पैनल। देखो जितने भी जो डिसीजंस है ना वो ग्रुप ऑफ lenders को दिए जाते हैं कि आपके पास राइट है, जितने भी डिसीजन है वो आप ले सकते हो। अब हर एक ग्रुप से या फिर हर एक lender से अगर आप कम्युनिकेट करोगे तो इसमें क्या होता है, आपका टाइम भी ज़्यादा कंज्यूम होता है प्लस एफर्ट्स भी ज़्यादा होते हैं। इसके लिए वो क्या करते हैं, एक डिसीजन मेकिंग पैनल बना देते हैं जिसके अंदर सिर्फ जो कुछ ही lenders है ना वो उसके मेंबर्स होते हैं। और वो lenders कौन होते हैं? जिन्होंने सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया होता है उस लोन के अंदर, वही उस डिसीजन मेकिंग पैनल के मेंबर बन जाते हैं और फिर सारे डिसीजन वही ले लेते हैं। ईच एंड एवरी lender के साथ फिर कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Usually the duty of making decision is granted to a group of lender in a syndicate to minimize the effort of consulting each and every lender. This group could be made of the lenders who hold maximum commitment, who has given biggest loan in the syndicate. इसके बाद नेक्स्ट आता है fees involve in syndicated loan. इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की फीसेस चार्ज की जाती हैं। पहली होती है मैनेजमेंट या managing fees. Management fees is a fees payable to managing banks which arrange the credit. जो मैनेजिंग फीस है वो Lead bank को पे की जाती है जो कि सारे लोन को अरेंज करता है, और जो ये फीस है वो टोटल लोन का कुछ परसेंटेज फिक्स होता है। फॉर एग्जांपल एक लाख का लोन है तो छः परसेंट उसका फिक्स कर दिया तो छः हज़ार रुपये उसकी मैनेजिंग फीस हो गई। नेक्स्ट है participation fees payable to the participant in the syndicate. जितने भी ग्रुप ऑफ lenders हैं जो कि लोन के लिए कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं उनको पार्टिसिपेशन फीस पे की जाती है। जो मैनेजिंग फीस Lead bank को दी जाती है ना, उसी ही मैनेजिंग फीस के अंदर से ही पार्टिसिपेशन फीस को पे किया जाता है। तीसरी आती है commitment fees. Commitment fees is a charge paid on undrawn balance of credit. देखो जो borrower है उसने बोल दिया कि मुझे एक हज़ार करोड़ का लोन चाहिए, बट वो सारा पैसा ना एक बारी में ही नहीं निकालता है बैंक से, वो कुछ कुछ इंस्टॉलमेंट्स में निकालता है। लेकिन जो बैंक है उस एक हज़ार करोड़ को हमेशा रेडी रखता है कि क्या पता कब borrower आ जाए और पैसा निकाल के ले जाए। तो उस अमाउंट को हमेशा रेडी रखने के लिए, उसको हमेशा सेफ रखने के लिए वो एक फैसिलिटी फीस चार्ज करते हैं जिसको हम कमिटमेंट फीस भी बोलते हैं। उसके बाद लास्ट आती है एजेंसी फ़ी जो कि agent bank को दी जाती है। जो agent bank है वो जो सारा काम देखता है कि लोन जो है सैंक्शन हो गया है, उसके बाद borrower को पैसा देना है और रिकवरी ऑफ लोन इंस्टॉलमेंट, अगर जो borrower है रीपे कर रहा है तो हमें lenders को पैसा देना है, उनका प्रिंसिपल अमाउंट रीपे करना है, उसको इंटरेस्ट पे करना है, ये सब देख रेख करता है। तो इसके लिए एजेंट को एजेंसी फीस पे की जाती है और ये जो फीस है वो एनुअली दी जाती है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है टाइप्स ऑफ सिंडिकेटेड लोन। जो syndication लोन है इसमें कितने टाइप्स के लोन दिए जाते हैं? Globally there are three types of underwriting for the syndication. पहला है अंडररिटन डील।
Under this arrangement the lead agent guarantees the entire loan. इसके अंदर जो Lead bank होता है वो borrower को गारंटी देता है, इंश्योर करता है कि आपका जितना भी लोन का अमाउंट की रिक्वायरमेंट है वो मैं आपको अरेंज करा के दूंगा, चाहे मार्केट की कंडीशन बुलिश है या बेयरिश है, जो हमारा इंटरेस्ट रेट डिसाइड हुआ है, जो टर्म एंड कंडीशन हमारी डिसाइड हुई है, उसी के बेसिस पे मैं आपको पूरा लोन का अमाउंट अरेंज करवा कर दूंगा। इस टाइप के लोन के अंदर हायर सर्विस फीस चार्ज करी जाती है, क्योंकि इस टाइप के डील के अंदर बहुत ज़्यादा रिस्क होता है। समटाइम्स जो borrower है, the loan amount is not fully subscribed by the borrower, then the lead bank can absorb the under subscribed portion. जो borrower है वो लोन का पूरा अमाउंट यूज ही नहीं करता है, जिसकी वजह से जो Lead bank है उसको अंडर सब्सक्राइब्ड पोर्शन को अपने पास रखना पड़ता है। अब इस सिचुएशन में दो ही कंडीशन अराइज होती हैं। पहली कंडीशन, अगर जो हमारी मार्केट कंडीशन है वो बुलिश है तो Lead bank क्या करेगा, उस लोन के अमाउंट को फर्दर किसी और इन्वेस्टर को लोन पर दे देगा, ठीक है। अगर मार्केट कंडीशन हमारी बियरिश है, the lead bank may force to sell the under subscribed portion at a discount rate. तो उसको एक मतलब प्रेशर आएगा, फोर्स किया जाएगा कि आपका जो लोन का अमाउंट है या तो आप उसको डिस्काउंट रेट पे दे दो, मतलब कम इंटरेस्ट रेट पे दे दो, या फिर सिंपली आप उसको लॉस की तरह कंसिडर कर लो। इसलिए यहाँ पर जो है आपको हायर सर्विस फीस चार्ज की जाती है, क्योंकि यहाँ पे जो रिस्क होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। सेकंड आता है Best effort syndication. इसके अंदर क्या होता है, under this arrangement the lead bank is not committed to guaranteeing the entire loan amount required by the borrower. जो Lead bank होता है या लीड एजेंट होता है वो borrower को पूरे अमाउंट की कोई भी गारंटी नहीं देता है, वो किसी भी तरह के कमिटमेंट नहीं देता है कि मैं आपको एंटायर जो लोन अमाउंट है वो अरेंज करवा के दूंगा। बस जो Lead bank है वो ये प्रॉमिस करता है कि मैं अपना बेस्ट एफर्ट दूंगा, जो आपका अंडर सब्सक्राइब पोर्शन है, मतलब जो बचा हुआ पैसा है वो मैं आपका अरेंज करवा सकूं अगर जो मार्केट कंडीशंस है वो फेवरेबल हुई तो, लेकिन वो किसी भी प्रकार की इसमें कमिटमेंट नहीं देता है। नेक्स्ट लास्ट टाइप आता है club deal. This type of syndication usually entails a smaller amount, typically between the $25 to $150 million. अगर आपका अमाउंट इसके बीच में फॉल करता है तभी आप इस, इस ऑप्शन को अडॉप्ट कर सकते हो। In this all the members of club have a equal share. जितने भी जो मेंबर्स हैं, जो lenders हैं, जो कि लोन प्रोवाइड करते हैं borrower को, उनको इक्वल अमाउंट का ही शेयर देना पड़ता है। और जो ये lenders हैं वो borrower या तो खुद अरेंज करता है या इसके लिए कोई एक अरेंजर हायर कर लेता है। Club deal के अंदर लीड एजेंट जैसा कोई रोल नहीं होता है।
लास्ट टॉपिक हमारा आता है loan syndication प्रोसेस और stages of syndication loan. Wholly syndication process is divided into three stages. इस सारे प्रोसेस को थ्री स्टेजेस में डिवाइड किया गया है। पहला है प्री मैंडेट स्टेज, दूसरी है ट्रांजेक्शन स्टेज, तीसरी है final and post closure stage. Pre mandate stage में क्या होता है, this stage is initiated by the borrower. जब borrower को लोन की रिक्वायरमेंट होती है तो ये प्रोसेस स्टार्ट किया जाता है। Syndication process commences with the invitation for the bids from the borrower. Borrower invites bids from Eurobank by defining important loan parameters, for example, amount, currency preferred, final maturity, grace period, etc. जो borrower है वो यूरो बैंक के थ्रू इनविटेशन देता है बिड्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स को और अपना प्रपोजल रखता है कि उसको कितने अमाउंट की ज़रूरत है, किस करेंसी में उसको लोन चाहिए, फाइनल मैच्योरिटी डेट क्या होगी और ग्रेस पीरियड क्या होगा और अदर टर्म एंड कंडीशंस भी साथ में मेंशन करता है। Bids are invited on fully underwritten basis opposed to best effort basis. और जो आपका जो लोन फैसिलिटी होगी वो अंडर रिटर्न बेसिस होगी, मतलब कि आपका जो अरेंजर है, लीड एजेंट है, वो आपके होल अमाउंट के लिए कमिटमेंट लेगा या फिर बेस्ट एफर्ट बेसिस होगी, ये हम इनिशियली मेंशन कर देते हैं। उसके बाद जो बैंक होते हैं वो अपने बिट लेटर्स को विद टर्म एंड कंडीशंस, जो भी वो टर्म एंड कंडीशन रखना चाहते हैं, जो भी वो इंटरेस्ट रेट रखना चाहते हैं to accept the role of arranger and lead bank, वो borrower को सबमिट कर देते हैं। उसके बाद जो borrower होता है वो केयरफुली एग्जामाइन करता है उनके बैंक्स के प्रपोजल को और ईच बैंक के साथ सेपरेटली डिस्कस करता है टर्म एंड कंडीशंस को। यहाँ पे जो borrower होता है वो किसी भी बैंक के टर्म एंड कंडीशन को किसी दूसरे बैंक के साथ रिवील नहीं करता है। यहाँ पे ये कॉन्फिडेंशियली मेंटेन की जाती है और डिस्कशन करने के बाद उसको जो भी बिड्स अच्छी लगती है borrower उसको सिलेक्ट कर लेता है। The borrower gives mandate letter to the bank which borrower has quoted the best overall terms. और जो borrower को सबसे बेस्ट बैंक लगता है, जो सबसे बेस्ट डील लगती है, उसको वो एक मैंडेट लेटर दे देता है उस बैंक को और डील को फाइनल कर देता है। नेक्स्ट स्टेज आती है transaction stage. The mandate letter empowers the lead bank to go ahead with the transaction under the term and condition that are defined, settled and conveyed through the mandate. जो मैंडेट लेटर होता है उसके अंदर सारी टर्म एंड कंडीशंस लिखी होती हैं, एजेंट बैंक के पास क्या पावर्स हैं और क्या इंटरेस्ट रेट है, सब कुछ उसके अंदर मेंशन होता है। जो Lead bank है फिर वो इनिशिएट करता है to sell the loan at the market place. Further वो और लोन्स के लिए एप्लीकेशन देता है डिफरेंट बैंक्स को, डिफरेंट बैंक्स को इनवाइट करता है to participation in the propose transaction. और उन बैंक्स को इनवाइट करने के लिए जो Lead bank है वो प्रिपेयर करता है information memorandum, term sheet and legal documentation.
जब जो एजेंट बैंक है किसी फर्दर दूसरे बैंक के सामने प्रपोजल रखेगा तो उसके पास कुछ ना कुछ डॉक्यूमेंट्स तो होने चाहिए जिसके थ्रू वो अपना प्रपोजल रख सके। तो उनमें से ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो कि Lead bank प्रिपेयर करता है। ये जो प्रोसेस है वो यूजुअली टू और थ्री वीक्स में कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद आती है final and post closure stage. जब आपकी ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाती है, आपके जो बैंक्स हैं वो अरेंज हो जाते हैं, ग्रुप ऑफ lenders अरेंज हो जाते हैं, उसके बाद ये स्टेज आती है। This stage involves monitoring through escrow account. Escrow account is nothing but the account in which the borrower will deposit the revenue. जो एक एस्क्रो अकाउंट बनाया जाता है जिसके अंदर जो borrower है जितना भी रेवेन्यू उसका आता है उसको इस अकाउंट के अंदर डिपॉजिट करना होता है। And it is agent duty to ensure that the repayment of loan is the top priority and the payment is done before making any payment to any other party. जो एजेंट है वो इसकी ड्यूटी है वो इंश्योर करता है जो borrower है वो रीपेमेंट करेगा सबसे पहले ग्रुप ऑफ lenders को, ये उसकी टॉप प्रायोरिटी होगी। ग्रुप ऑफ लेंडर से पहले वो किसी और को पेमेंट नहीं कर सकता है। In this stage, it is a job of agent to manage the operating and running of the loan facility on regular basis. और रेगुलर बेसिस पर जो एजेंट है वो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ को देखता रहता है। इसी के साथ हमारा जो है प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और साथ में जो loan syndication का टॉपिक है वो भी कंप्लीट होता है। आई होप आपको लेक्चर समझ आया होगा। स्टिल आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो उसको लाइक ज़रूर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। Thank you for watching us.